सभी को नमस्कार दोस्तों, the Hindu current affair में आपका स्वागत है। आज थोड़ा द हिंदू लाने में काफ़ी लेट हो गया था क्योंकि आप जानते हो अभी अपनी ज्योग्राफी की सीरीज चल रही है, तो उनकी नोट्स और स्लाइड बनाने में थोड़ा टाइम लगता है और साथ में द हिंदू की नोट्स बनाने में भी काफ़ी वक्त लग रहा है। और साथ में एक और चीज़ चल रही है, एसे राइटिंग की एक बुक है जो मैं अभी लिख रहा हूँ आप लोगों के लिए। उसमें पाँच साल के सोल पेपर होंगे, तो वो भी साथ में कभी कभी जब टाइम मिलता है तो पूरा दिन निकल जाता है ऐसे लिखने में, ठीक है। तो ये बुक हम लॉन्च करेंगे सितंबर एंड में लॉन्च होगी, क्योंकि इस साल की जो एग्जाम लगेगी अभी पंद्रह सितंबर को, वो ऐसे भी उनका सोल पेपर भी उसमें हम शामिल करना चाह रहे हैं। तो one of the best book हम एसे राइटिंग की जल्द ही लॉन्च करने वाले हैं। आप मान के चलो अक्टूबर फर्स्ट में उसकी लॉन्चिंग हमने रखी है, तो साथ में वो भी चल रहा है। तो कंटेंट आपके लिए बहुत ही प्यारा तैयार हो रहा है, बिल्कुल आप अपना प्यार और साथ इसी तरह से निभाते रहें जैसे अभी चल रहा है, ठीक है। तो आज हम बहुत अच्छे कंटेंट पर यहाँ पे चर्चा करने वाले हैं, ठीक है। इसके साथ में जैसे अभी जी ट्वेंटी सम्मेलन हुआ है, तो जी ट्वेंटी का आज मैंने यहाँ पे मटेरियल शामिल नहीं किया है, इसको जैसे नेक्स्ट जो हमारा द हिंदू का वीडियो बनेगा उसमें शामिल करूँगा, क्योंकि अभी बहुत सारे आर्टिकल आना बाकी है। अभी जैसे मैं आज देख रहा था, आजकल में उतने आर्टिकल अच्छे नहीं आए क्योंकि अभी सम्मेलन हुआ है। और साथ में जैसे जो मंथली मैगजीन है वहाँ से भी आप ये चीज़ें कवर कर लेना। लेकिन ये जी ट्वेंटी इंपॉर्टेंट है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है हमारे लिए। यहाँ से अनेक दृष्टिकोण से आपको क्वेश्चन देखने को मिलेंगे प्री एग्जाम में, मेन्स में, तो उनको भी आने वाले वक्त में हम कवर करने वाले हैं, ठीक है। तो जो हमारी पहली न्यूज़ है वो है ये चीज़ें कहाँ काम आती है। जैसे ये है केरल के अंदर जो हमारे सीनियर सिटीजन है उनके लिए एक तरह से आप कह सकते हो क्लब का क्लब है या ऐसी जगह जहाँ पर वो आके बातचीत कर सकते हैं, कुछ गेम खेल सकते हैं, ठीक है, एक दूसरे से मतलब प्रेम भाव ये सब चीज़ें एक साथ बढ़ा सकते हैं यहाँ पे। तो ये बहुत अच्छा कॉन्सेप्ट देखा जा रहा है, क्योंकि हम जानते हैं कि जो हमारे बड़े बुजुर्ग हैं जिनकी एज ज़्यादा हो रही है, ठीक है, तो उनके लिए ऐसी कॉन्सेप्ट होनी चाहिए कि वो कहीं ना कहीं आजकल ऐसा हो गया है कि जो युवा लोग हैं, युवा लोग दूसरे शहरों में चले जाते हैं रोज़गार को लेकर, विशेषकर जो बड़े बुजुर्ग हैं वो घर पर अकेले रह जाते हैं, तो उनको कई मानसिक समस्या आ जाती है, कई स्वास्थ्य से जुड़ी समस्या आती है। तो यदि ऐसे क्लब ऐसे क्लब और मतलब क्या कह सकते हैं इनको, ऐसे यदि स्थान बनते हैं जहाँ पर जितने भी सीनियर सिटीजन आकर बातचीत करें, अपनी दिल की बात किसी से कहें, तो ये मतलब बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं। तो इसको आप कहाँ इस्तेमाल करोगे, ऐसे राइटिंग में हो गया, एथिक्स में हो गया, सोसाइटी के कोई क्वेश्चन मेन्स में आ गया। तो जैसे मैं हिंदू आपको जब पढ़ा रहा हूँ तो ये जब बात बोलता हूँ ना कि ये ऐसे क्वेश्चन नहीं आते हैं एग्जाम में, ये आपको खुद को सीखना होता है कि हाँ ये चीज़ें मुझे अपने ऐसे में डालनी है, अपने एथिक्स में डालनी है, जहाँ पर एज एग्जाम्पल डालना है कि हाल ही में जैसे केरल में क्या हुआ है, वहाँ पर एक मतलब ऐसी स्कीम या ऐसी योजना शुरू की गई है, तो उनको आपको खुद को बताना पड़ता है। तो ये कहाँ पे हुआ है, मलप्पुरम नगर पालिका, ये है कहाँ पे, केरल में है, ठीक है। तो बुजुर्गों के लिए क्या क्या है वहाँ पे, बड़ाई बाजार, इसका नाम दिया गया बड़ाई बाजार। बड़ाई बाजार का वैसे मतलब क्या होता है, इसका मलयालम भाषा में अर्थ होता है कि डींगे हाँकना, सेकी बगाना, यानी मज़े करना, आराम से खुल के अपने दिल की बात करना। दिन में ऐसे बहुत सारे गेम हो सकते हैं वहाँ पे, बहुत सारी किताबें हो सकती है, बहुत सारे जो बड़े बुजुर्गों की समस्याएं होती हैं उन पर डिस्कशन हो सकता है। तो ये बड़ाई बाज़ार बहुत ही एक रोल मॉडल हम कह सकते हैं। और ऐसा कहा भी जा रहा है कि जैसे ऐसा क्यों हो रहा है, क्योंकि केरल हमारे देश में आप जानते हो स्वास्थ्य, शिक्षा आदि के दृष्टिकोण से एक तरह से आप कह सकते हो काफ़ी उनका उच्च स्तर है। तो केरल की जनसंख्या का हम डाटा देखते हैं तो उसमें आपको बड़े बुजुर्गों की संख्या, सीनियर सिटीजन की संख्या ज़्यादा देखने को मिलेगी। ऐसा कह सकते हो कि केरल की जनसंख्या का जो ग्राफ है, डेमोग्राफिक जो चीज़ें हैं वहाँ की, वो विकसित राष्ट्रों से तो उनकी तुलना कर सकते हैं हम, चाहे जीवन प्रत्याशा को लेकर कर सकते हैं, स्वास्थ्य को लेकर कर सकते हैं, आयु को लेकर कर सकते हैं, इन चीज़ों को कर सकते हैं। तो आप जैसे कोई भी ऐसे लिख रहे हो जहाँ पर ऐसी समस्याएं आती हैं उन पर आपको सोल्यूशन देना हो तो आप एज एग्जाम्पल बताओगे कि ऐसा जो मलप्पुरम नगर पालिका का मॉडल है, रोल मॉडल है बड़ई बाज़ार, उनको हम इस्तेमाल कर सकते हैं, बता सकते हैं। ठीक है, तो ये बहुत ही अच्छी welcome initiative है। और इसमें बताया गया कि जैसे केरल की आबादी में भी हम देखें तो आज जो बुजुर्गों की आबादी है पाँच दशमलव से बढ़कर लगभग सोलह प्रतिशत हो गई है और दो हज़ार इकतीस तक ये आंकड़ा कितना हो जाएगा, इकतीस प्रतिशत होने का अनुमान है। इसका मतलब हमें पहले से तैयार रहना होगा। हमारी जो आप जानते हो कितनी सरकार स्कीम लेकर आती है पेंशन की, स्वास्थ्य की, तो ऐसी योजना आने से मतलब निश्चित रूप से फ़र्क पड़ता है। ठीक है, इसी तरह से जो जैसे सेकंड, चलो आप इसको समझ गए होंगे, ऐसे क्वेश्चन इस बात को समझ लेना, क्योंकि जैसे न्यूज़पेपर आप खुद भी पढ़ते हो तो आपको ये पता होना चाहिए कि मुझे अच्छे एग्जाम्पल निकालने हैं। आपके जी एस के चारों पेपर, ठीक है, ऐसे राइटिंग का पेपर हो गया, आपका ऑप्शनल सब्जेक्ट भी हो गया, जैसे आपका ऑप्शनल सब्जेक्ट ऐसा टॉपिक आता है जहाँ पे आपको प्रैक्टिकल न्यूज़पेपर से एग्जाम्पल लिखने होते हैं, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है आपके लिए ना। ठीक है, नेक्स्ट क्या है, ये ये भी इंपॉर्टेंट है, कहाँ काम आ सकती है, हुंगा टोंगा, ये जलो ज्वालामुखी मतलब वोल्केनो इरप्शन हुआ था, ये दो हज़ार बाईस की बात थी, जनवरी दो हज़ार बाईस या मिड दो हज़ार बाईस की बात थी। लेकिन अभी हाल ही में जैसे द हिंदू का साइंस टेक का एक पेज आता है, उसमें ये दोबारा चर्चा में किया गया था कि वहाँ पे क्या कौन कौन सी घटनाएं घटी। तो अपने तो काम का UPSC आपको जानते हो ना, UPSC दो साल की दो साल के करंट अफेयर मैपिंग ऐसे क्वेश्चन पूछ लेता है, तो ये मैपिंग के दृष्टिकोण से इंपॉर्टेंट है। बाकी ऐसे क्वेश्चन मेंस के एग्जाम में आए हैं। तो हुंगा हफाई और हुंगा टोंगा द्वीप है वहाँ के छोटे, ठीक है, वहाँ पे ऐसी घटना घटी थी दो हज़ार बाईस के आसपास। ठीक है, तो वहाँ पे क्या हुआ, ये ज्वालामुखी विस्फोट होने से बहुत सारे क्या हुआ, जैसे ये सागरी ज्वालामुखी का एग्जाम्पल है, आप जानते हो कि जैसे हम अभी ज्योग्राफी पढ़ रहे थे वहाँ पे, तो वहाँ पे क्या होता है, जब दो ज्वाला जब दो प्लेटें आपस में एक दूसरे की ओर आती है, ठीक है, जैसे ये दोनों प्लेट यहाँ पे क्या ओशियन ओशियन प्लेट है, क्योंकि ये घटना कहाँ पे घट रही है, जैसे आप इसको देखोगे, जैसे यहाँ पे न्यूजीलैंड है, न्यूजीलैंड से ऊपर की ओर चलोगे, यहाँ पे ये है हुंगा टोंगा जो द्वीप है ना, ये यहाँ पे है, तो ये किसका पार्ट है, ये रिंग ऑफ फायर का पार्ट है, रिंग ऑफ फायर का पार्ट है, ठीक है। तो यहाँ पे ऐसी ज्वालामुखी घट रही है। तो ऐसा क्वेश्चन कब आया था, दो हज़ार बीस इक्कीस के एग्जाम में आया था, आया था ना एक सरकम पैसिफिक जोन वाला क्वेश्चन आया था, उसमें यहाँ से क्वेश्चन पूछा गया, तो उसके अंदर आपको यदि याद रहता तो एग्जाम्पल देते आप। एक क्वेश्चन और आया था दो हज़ार बीस इक्कीस के आसपास कि दो हज़ार इक्कीस में क्या हुआ था, बहुत सारे वोल्केनो एक्टिविटी देखने को मिली थी। तो ऐसे क्वेश्चन आते हैं तो वहाँ पे फिर आपके पास एग्जाम्पल होंगे, तो आप बता सकते हो कि हाल ही में जैसे प्रशांत महासागर में ऐसा हुआ था, ठीक है, एग्जाम्पल देखिए बताओगे। तो इसमें क्या होता है कि दो प्लेटें, एक प्लेट यहाँ पे कौन सी है, बड़ी कौन सी होगी, महासागर ओशियन पैसिफिक प्लेट होगी, जल वाली प्लेट होगी। एक यहाँ पे छोटी प्लेटें भी है, आप इसको कह सकते हो, छोटी प्लेट कौन सी है यहाँ पे, जैसे इसको हम देखें ये घटना कहाँ पे घट रही है, देखो इस रीजन में घट रही है, तो ये कौन सी है, प्रशांत महासागर प्लेट है, तो ये टकरा रही है इस तरफ, ठीक है। यहाँ पे छोटी प्लेट आप कह सकते हो, एक तरह से कैरोलिन प्लेट भी कह सकते हैं इसको, या ये मुख्य रूप से पार्ट जो ऑस्ट्रेलियन प्लेट उसका पार्ट भी है, तो ये भी इससे टकरा रही है। तो भारी प्लेट कौन सी है, भारी प्लेट यहाँ पे प्रशांत महासागर प्लेट भारी है, तो आप कह सकते हो कि जैसे दो प्लेटें आपस में टकरा रही है, प्रशांत महासागर प्लेट भारी है तो क्या करेगी, नीचे सबडेट करेगी, डूबेगी, है ना, ये भी ओशियन है, तो इससे फिर क्या होगा, नीचे पिघल के ज्वालामुखी फूटेगी, है ना। तो सागर के अंदर ही ज्वालामुखी फूटते हैं, तो द्वीपों की जो रचना होती है इस क्रिया के माध्यम से होती है। तो ये भी एज ए एग्जाम्पल आपके काम आएगा, या करंट अफेयर में कभी ज्योग्राफी का ऐसा क्वेश्चन आ गया तो उसमें आप बता सकते हो। और ये मैप वगैरह आपके इंपॉर्टेंट है। प्री के अंदर भी ऐसा क्वेश्चन आ सकता है कि जो हुंगा टोंगा या हुंगा हपाई जो वोल्केनो है ये कहाँ पे घटी थी, वहाँ पे कौन सी एक्टिविटी हुई थी, कौन सी घटना घटी थी, तो उसको लेकर क्वेश्चन आ सकता है। तो ऐसी चीज़ों पर न्यूज़पेपर में आप नज़र अपनी दौड़ाए रखना, ठीक है, बनाए रखना। और ये यहाँ पे क्या हुआ था, बस इसी को लेकर चर्चा में रहा था कि ये ज्वालामुखी कहाँ पे फूटी थी, क्या घटना घटी थी, है ना। विशेषकर इसमें बताया कि इसके कारण जो सागर के अंदर से काफ़ी जो आप इंटरनेट की या दूरसंचार की जो केबल गुजरती है उनको नुकसान हुआ था इसको लेकर। तो ठीक है, ये इंपॉर्टेंट हमारे लिए। प्री के अंदर कहाँ काम आएगा, मैपिंग, मैप के ऐसे क्वेश्चन आते हैं बहुत ज़्यादा। और मेंस में क्या काम आएगा, आपके बहुत सारे अच्छे एग्जाम्पल, बहुत सारे डायग्राम आप बताओगे, ऐसे क्वेश्चन आते हैं। कैसे क्वेश्चन आते हैं, देखो दो हज़ार इक्कीस में क्वेश्चन कैसे आया था कि दो दो हज़ार हाँ इक्कीस में घटित ज्वालामुखी विस्फोट की वैश्विक घटनाओं का उल्लेख करना है और इसका क्षेत्रीय पर्यावरण पर प्रभाव बताइए। तो ऐसे एग्जाम्पल देखिए आप इनको बता सकते हो, ठीक है। तो साथ में आपको ये पता होना चाहिए प्री में कैसे क्वेश्चन आते हैं, मेंस में कैसे क्वेश्चन आते हैं, तो दोनों दृष्टिकोण से आपको करना है। ये बहुत ही अच्छा आर्टिकल है, किसको लेकर, इलेक्ट्रॉनिक वेस्ट मैनेजमेंट को लेकर बहुत अच्छा आर्टिकल है। ऐसा क्वेश्चन जी एस थ्री में आते हैं। जी एस थ्री में कहाँ आते हैं, जहाँ पर बात करते हैं हम इन्वायरमेंट की, जो हमारा एक सेक्शन है, मतलब डिजास्टर मैनेजमेंट से ऊपर पहले सेक्शन है जैव विविधता संरक्षण से लेकर, है ना, तो वहाँ पे जी एस थ्री में ऐसा क्वेश्चन बन सकता है। और जी एस थ्री में आजकल इकोनॉमी भी ऐसा क्वेश्चन बन सकता है। आप जानते हो आजकल किस इकोनॉमी की बात कर रहे हैं हम, सर्कुलर इकोनॉमी की बात कर रहे हैं। तो सर्कुलर इकोनॉमी की बात करें यानी चक्रीय अर्थव्यवस्था की बात कर रहे हैं। इसका मतलब क्या होता है कि हमारा प्रोडक्शन कंजप्शन कैसा होना चाहिए, चक्रीय होना चाहिए, यानी जो भी संसाधन बचता है, जैसे एग्जाम्पल के लिए आपके पास मोबाइल है, वो खराब हो गया, लैपटॉप खराब हो गया, तो इसको क्या करोगे आप, कूड़े में फेंक दोगे, ठीक है। तो कूड़े में फेंक दो तो उसका कोई महत्व नहीं होगा। इसकी बजाय क्या होगा, ये किसी में चला जाए, मतलब किसी चक्कर में चला जाए, रिसाइकल हो जाए उसका। तो उसके अंदर ऐसे बहुत सारे खनिज रेयर मेटल होते हैं जिनका हम क्या कर सकते हैं, पुनः उपयोग कर सकते हैं। तो कहते हैं कि प्रकृति में कोई भी संसाधन है ना, कचरा नहीं होता, वो उसका यूज हो सकता है। तो इसकी बात की गई, किसकी, इलेक्ट्रॉनिक वेस्ट मैनेजमेंट की बात की गई है। ये तो बहुत very very most important article इसको कहेंगे। और ये आपके लिए यदि ये तैयार हो गया ना तो आपके लिए सीधा सीधा एक मॉडल आंसर तैयार हो गया। क्योंकि कई बार क्या क्वेश्चन आता है वेस्ट मैनेजमेंट का आता है, कई बार इलेक्ट्रॉनिक वेस्ट मैनेजमेंट का आ सकता है। प्री के अंदर ऐसे बहुत सारे क्वेश्चन आते हैं कि कौन कौन से वेस्ट में कौन कौन से धातु वगैरह या पोल्यूशन वाले पार्ट पाए जाते हैं, पोल्यूटेड पार्ट पाए जाते हैं, तो ऐसे क्वेश्चन आते हैं। तो भारत में ऐसा क्या हो रहा है उसको लेकर भी क्या इनिशिएटिव लिए गए हैं उस पर बात हम करने वाले हैं। तो देखो कैसा लिखना होता है जब भी ऐसे क्वेश्चन आ गए, जैसे एग्जाम्पल के लिए हम बात करें कि ये क्वेश्चन आ गया कि भारत में इलेक्ट्रॉनिक जो वेस्ट है, ठीक है, इलेक्ट्रॉनिक जो वेस्ट है उसका हम क्या करेंगे, कैसे प्रबंधन करेंगे। जैसे एक एक तरह से क्वेश्चन कैसा बन सकता है, थोड़ा सा हम चर्चा कर लेते हैं कि क्वेश्चन ऐसा बन सकता है कि इलेक्ट्रॉनिक जो वेस्ट है वो क्या है, ठीक है, क्या है, और भारत में भारत में ले भारत में इसको लेकर क्या समस्या है, इसको लेकर क्या क्या समस्याएं हैं, ठीक है, इसको लेकर क्या चुनौतियां हैं, ऐसा क्वेश्चन बन सकता है। चैलेंजेस क्या है इसको लेकर, ठीक है, या इसका समाधान क्या है, ठीक है। तो ऐसा क्वेश्चन बन सकता है जो हम एज्यूम कर सकते हैं कि ऐसा क्वेश्चन फ्रेम हो सकता है कि इलेक्ट्रॉनिक वेस्ट क्या है, भारत में इसको लेकर क्या क्या समस्याएं हैं, क्या चुनौतियां हैं, क्या इसको समाधान को लेकर चल रहा है। तो जब भी ऐसा क्वेश्चन आएगा तो आपके माइंड में ये फॉर्मेट होना चाहिए कि इंट्रो में आपको क्या लिखना है, ठीक है। अब बॉडी पार्ट में क्वेश्चन क्या पूछा, बॉडी पार्ट में मुख्य रूप से दो तीन डिमांड होगी उसकी। एक डिमांड क्या होगी, उसकी समस्या या चुनौतियाँ, एक क्या होगी उसका समाधान, ठीक है। तो समाधान में आप क्या बताओगे, सरकार ने क्या इनिशिएटिव लिया, यानी कोई एक्ट बना है, इसका पॉलिसी फ्रेमिंग कोई हुआ है कि कोई अधिनियम ऐसा कोई आया है कि इसको लेकर समाधान की बात करता है। दूसरा, आप प्राइवेट निजी सेक्टर को लेकर आओ या पीपीपी मॉडल को लेकर आओ कि इसमें पीपीपी मॉडल क्या कर रहा है। तीसरा, उपभोक्ताओं के स्तर पर इसमें क्या हो रहा है, है ना, उपभोक्ता इसमें क्या कर रहे हैं। चौथा, कोई नई इनिशिएटिव आपके पास है, नया कोई साइंटिफिक नॉलेज है, ऐसे करके आप समाधान बताओगे। समस्या क्या क्या है, आप जानते हो कि भारत के अंदर जो इलेक्ट्रॉनिक वेस्ट है ना, वो वो उसका प्रबंधन कौन करता है, असंगठित क्षेत्र। असंगठित क्षेत्र यानी आप देखते हो ना, जैसे आ, हमारे घर पर आते हैं, आ, मतलब आपसे जो भी इलेक्ट्रॉनिक वेस्ट होता है, जो आ, एक तरह से कह सकते हो कबाड़ी वाले आए, ठीक है, वैसे ये नाम सही नहीं लगता कबाड़ी वाला, अच्छा नहीं लगता, लेकिन नॉर्मली ऐसे यूज लेना लेते हैं हम, ठीक है। तो उनको हम अपना जितना भी कचरा देते हैं, ठीक है, फिर उसका कैसे मतलब प्रबंधन होता है, कैसे रिसाइकिल होता है, ठीक है, तो इस हिसाब से वो क्या होता है असंगठित क्षेत्र में। तो इसका मतलब सारा जो सामान है वो उसमें से क्या होता है, जैसे विशेषकर क्या कहा क्या कहा जाता है इसमें कि जो इलेक्ट्रॉनिक वेस्ट होता है उसमें से जो महंगी धातु है जैसे सोना और चांदी इसमें कुछ मात्रा में पाए जाते हैं, तो इसको निकाल लेते हैं, बाकी वो ऐसे इन्वायरमेंट में फेंकते हैं। तो इन्वायरमेंटल जो समस्या होती है वो समस्या आती है, बाद में कई सारी और समस्या आ सकती है। तो ऐसे क्या ऐसे जो मैं आपको फ्रेमिंग दे रहा हूँ ना, ये माइंड में फ्रेमिंग रखो। जब भी आप कोई टॉपिक पढ़ते हो, चाहे आप जी एस का टॉपिक पढ़ो या आप कोई जैसे न्यूज़पेपर पढ़ रहे हो अभी, है ना, तो आपको ये देखना है कि यार मैं ऐसे ही मुझे नहीं पढ़ना, यदि ये चीज़ मेरे मेंस में काम आ सकती है, यदि इससे क्वेश्चन बन सकता है, तो उसको मैं थोड़ा विशेष तौर पर ज़्यादा जोर दूँगा ना। तो पढ़ने के लिए ऐसे मत पढ़ो, आपका सिलेबस है, आपके पुराने प्रश्न पत्र है जो आपको बता रहे हैं कि हाँ मुझे ऐसे पढ़ना है, इस बात को ध्यान रखना। और यही द हिंदू का वीडियो मैं बना क्यों रहा हूँ, मुझे बहुत जोर आता है बनाने में, रियल बता रहा हूँ, ये तो कभी कभी मन करता मैं नहीं बनाऊँ <laughs> लेकिन मैं बनाता क्यों, क्योंकि मुझे पता है इससे आपको सबसे ज़्यादा फायदा होता है, चाहे पाँच लोग देखें पचास लोग देखें, मुझे फ़र्क नहीं पड़ता। लेकिन बनाने के पीछे रीज़न ये है कि आप में से बहुत सारे न्यूज़ पर पढ़ते हैं, बहुत सारे कोई यूट्यूब पे देखते होंगे, मैगजीन पढ़ते होंगे, लेकिन ये जो हम पढ़ रहे हैं ना, मतलब यूनिक है और टू the point पढ़ते हैं। जो भी पढ़ेंगे, जो भी न्यूज़ में यहाँ पे डिस्कशन करूँगा वो आपके एग्जाम के दृष्टिकोण से इंपॉर्टेंट होगी, ठीक है। और छोटा पढ़ेंगे, बड़ा नहीं पढ़ेंगे। और यदि कहीं जरूरत हुई कि हाँ इसका मॉडल आंसर हमें चाहिए तो उसके ऊपर भी हम चर्चा करेंगे कि ये हमने आर्टिकल पढ़ा, इसको कैसे मेंस के एग्जाम में यूज़ करना है, उस पर हम बात करेंगे, कहाँ इसको यूज में लेना है, जी एस थ्री में लेना है, एस राइटिंग में लेना है, हर जगह हम ये डिस्कशन करते हैं। तो इस बात पर मैं जोर देता हूँ, तो विशेष तौर पर आप ध्यान रखना कि कैसे ये काम आएगा आपके, है ना।
चलो आगे बढ़ते हैं। तो जैसे अभी हम बात कर रहे थे कि अपना इंट्रोडक्शन का मटेरियल हमारे पास मिल गया। जब ऐसा क्वेश्चन आए, इलेक्ट्रॉनिक वेस्ट का ऐसा क्वेश्चन आए, तो ये संस्था आप इस्तेमाल कर सकते हो कि Indian cellular and electronics association के अनुसार क्या हो रहा है कि भारत में ई कचरे का क्या हो रहा है, बहुत ज़्यादा मतलब आजकल बढ़ रहा है दिनों दिन। जैसे जिस हिसाब से उपभोक्ता हम क्या करें, मोबाइल खरीद रहे हैं, लैपटॉप खरीद रहे हैं, ठीक है, आजकल क्या हो रहा है, सब चीज़ें ऑनलाइन हो रही है, तो ये सब चीज़ें इलेक्ट्रॉनिक आप चीज़ों की नीड ज़्यादा बढ़ रही है, तो इलेक्ट्रॉनिक वेस्ट भी बढ़ेगा। तो इनका क्या कहना है कि ई कचरे के दोहन के अवसरों का पता लगाने के लिए नीति आयोग के साथ इन्होंने एक प्रयास किया था और कौन सी रिपोर्ट जारी की, भारतीय इलेक्ट्रॉनिक्स क्षेत्र में चक्रीय अर्थव्यवस्था के मार्ग। मतलब आप ये कह सकते हो कि जो भी इलेक्ट्रॉनिक कचरा है ना, कैसे उसको हम सर्कुलर इकोनॉमी के साथ जोड़ पाएँ। पहले क्या होता था, एक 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 रेखीय इकोनॉमी होती थी, यानी कोई चीज़ यहाँ बनती है तो फिर वो जाके कहीं खराब होती थी, वो वापस नहीं आती थी, वापस घूमती नहीं थी। इसका मतलब जो वेस्ट मैनेजमेंट है हमारा अच्छा नहीं था। लेकिन आज हम दक्ष इकोनॉमी की बात करते हैं, आज हम संसाधनों के प्रबंधन की बात करते हैं, आज हम रिसाइकल की बात करते हैं, तो आज बात किसकी निकलती है, आज चक्रीय अर्थव्यवस्था की बात निकलती है, सर्कुलर इकोनॉमी की बात निकलती है। वेरी वेरी मोस्ट आने वाले वक्त में जी एस थ्री में यही क्वेश्चन देखने को मिलेंगे कि सर्कुलर इकोनॉमी के क्या लाभ है, कौन से कॉम्पोनेंट है, कैसे हम कर सकते हैं, कैसे भारत इसको अचीव कर सकता है, ये सब चीज़ें होने वाली है, तो इस पर गौर देना। तो इसका मतलब आप समझ गए होंगे कि जैसे हम बात कर रहे थे पहले कि हमारा वेस्ट पर जो मैनेजमेंट है, इलेक्ट्रॉनिक वेस्ट मैनेजमेंट है, वो सही नहीं है, तो इसको आजकल हम सही करने की बात कर रहे हैं। तो ये संस्था याद रखना, इंट्रोडक्शन पार्ट में डाल देना कि हाल ही में जो Indian cellular and electronics association है उसकी एक रिपोर्ट आई थी। कौन सी रिपोर्ट, भारतीय इलेक्ट्रॉनिक्स क्षेत्र क्षेत्र में चक्रीय अर्थव्यवस्था की रिपोर्ट आई थी। उसमें बताया था कि कैसे हम ई वेस्ट को मैनेज कर सकते हैं, ठीक है, नीति आयोग के साथ मिलकर। तो आपका इंट्रोडक्शन की पहला जो क्वेश्चन बनाया था हमने, इंट्रोडक्शन पार्ट में क्या लिखोगे, आप लिखोगे आई, ठीक, सी ई ए, शॉर्ट में लिख सकते हो या तो, या फिर याद रहे तो ये लिख देना कि Indian cellular and electronics association की एक रिपोर्ट आई थी, उसमें क्या बताया गया है। इंट्रोडक्शन पार्ट का आपको मिल गया। इसका मतलब और लोग क्या लिखेंगे, इंट्रोडक्शन में लिखेंगे कचरे की परिभाषा, ई कचरा ये होता है। आप क्या लिखोगे, आप नई चीज़ें लिखोगे, नई रिपोर्ट डालोगे, आपका आंसर यूनिक लगे, लगेगा कि आप जानते हो उन चीज़ों को। इसलिए अपने इंट्रोडक्शन को रोचक बनाने के लिए हमेशा मैं क्या बोलता हूँ, अपने डाटा, अपनी इंडेक्स, रिपोर्ट, इनकी फाइल तैयार रखो, ठीक है। चिपकाना है ऐसे ही, मतलब पहले से तैयार रहोगे ना रहोगे ना कि मुझे इंट्रोडक्शन में ये चीज़ डालनी है, तो आपका इंट्रोडक्शन रोचक लगेगा और उसे ना सामान्य इंट्रोडक्शन नहीं लगेगा, थोड़ा सा अच्छा मार्क्स दिलाएगा आपको। ओके, आगे बढ़ते हैं। तो इसमें क्या बताया गया कि जैसे आजकल समस्या क्या बढ़ रही है कि हम जानते हैं कि भारत को लेकर विशेषकर बताया कि यहाँ पे हमारा जो इलेक्ट्रॉनिक वेस्ट मैनेजमेंट है उसका प्रबंधन कैसे होता है, असंगठित क्षेत्र में ज़्यादा होता है, यानी कोई एक संगठन नहीं बनाया, कोई संस्था ही नहीं है, एक चेन, सप्लाई चेन नहीं बनाई हुई है, ऐसे ही चल रहा है बस, ठीक है। तो उनका उनके समाधान की भी यहाँ पे बात चल रही है। और इसके अलावा जैसे रिपोर्ट में क्या बताया गया कि ई कचरे का प्रबंधन के दृष्टिकोण पर हमें ध्यान देना होगा कि कैसे हम इन चीज़ों को मतलब वापस जोड़ सकते हैं, क्योंकि जितने भी जो हार्डवेयर होते हैं या कीमती जो धातुएं होती हैं इनका रीयूज कर सकते हैं। और इसका मार्केट भी बहुत बड़ा है। जैसे इस ई कचरे के दोहन की वेस्ट मैनेजमेंट की बात करें तो इसका मार्केट काफ़ी बड़ा है, सात अरब डॉलर का मार्केट है, अवसर काफ़ी ज़्यादा है। तो यहाँ पर मतलब ये है कि प्राइवेट सेक्टर आए, निवेश करे तो एक सप्लाई चेन बन सकती है और ये एक बड़ा धंधा बन सकता है।
मुनाफा वाला धंधा बन सकता है, लेकिन कौन आए <laughs> कौन इसमें जोड़े। तो सरकार अपनी पॉलिसी मेकिंग के माध्यम से चाहे इंसेंटिव दे या सरकार ऐसी योजना बनाए, कोई ना कोई प्राइवेट सेक्टर आए। जैसे हमने देखा कि जो हमारे इंफ्रास्ट्रक्चर बनता है, सड़क बनती है, रेलवे बनती है, ठीक है, जो पुल ये बनते हैं, तो उसमें क्या होता है, आजकल पी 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 मॉडल चलता है, यानी सरकार ने ऐसी इनिशिएटिव बनाई कि प्राइवेट सेक्टर ने उसमें इंटरेस्ट लिया क्योंकि उसमें मुनाफा दिखता है। तो इसी दृष्टिकोण से इस क्षेत्र में हम आए तो मुनाफा दिखेगा, ठीक है। इसके अलावा क्या भारत में एक ई कचरा प्रबंधन है? बिल्कुल है, लेकिन क्या है, काफ़ी हद तक क्या अनौपचारिक है। समस्या में ये बताना कि इनफॉर्मल सेक्टर में ये ज़्यादा है। यदि हम बात करें रिसाइकल की, तो जैसे इसमें दिया भी है कि नब्बे प्रतिशत जो कलेक्शन होता है और सेवेंटी परसेंट जो रिसाइकल होता है उसका प्रबंधन हम कह सकते हैं कि अनौपचारिक अनौपचारिक क्षेत्र में है। उसका हमारे पास डाटा भी नहीं है सही ढंग से कि क्या हो रहा है, कैसे हो रहा है, कैसे मतलब जो जितना भी कचरा है उसको कैसे यूज़ में लिया जाता है, कहाँ उसको इन्वायरमेंट में कहीं फेंका तो नहीं जाता है, कहीं उसकी जो धातुएँ हैं उनको पिघला के या क्या क्या होता है, उनकी एक समस्या है, हमारे पास उतने डाटा नहीं है, ठीक है। जैसे एग्जाम्पल देखिए बताया कि मुरादाबाद जो औद्योगिक क्षेत्र है उसमें बताया कि वहाँ पे ऐसा काम चल रहा है, तो विशेषकर वहाँ पे सोने चांदी को निकाला जाता है, पिघला कर निकला निकला निकाला जाता है, बाकी का प्रबंधन ऐसे ही मतलब कर दिया जाता है। तो ये आप बता सकते हो, समस्या भी बता सकते हो और ये पॉइंट बता सकते हो। इसके अलावा ये बता सकते हो कि केंद्र सरकार ने क्या किया था, पिछले साल हुआ था ये नवंबर में, पिछले नवंबर में ई कचरा प्रबंधन नियम दो हज़ार बाईस को अधिसूचित किया था, ठीक है। ई वेस्ट मैनेजमेंट रूल दो हज़ार बाईस, ये कीवर्ड बहुत इंपॉर्टेंट है आपके लिए। जब भी ऐसा क्वेश्चन आएगा तो ये चीज़ें आपको याद रखनी पड़ेगी। एक तो सबसे इंपॉर्टेंट कीवर्ड याद याद रखना पड़ेगा कि इनफॉर्मल सेक्टर में अभी भी बहुत ज़्यादा है। ई वेस्ट मैनेजमेंट कैसे है, अभी भी बहुत ज़्यादा इनफॉर्मल सेक्टर में है। एग्जाम्पल देखिए बता दो कि जैसे मुरादाबाद एग्जाम्पल दिया, मुरादाबाद का एग्जाम्पल लिखा कि वहाँ पे गोल्ड और सिल्वर निकाला जाता है, ठीक है, तो इनफॉर्मल हो गया। दूसरा बताओगे कि जैसे भारत सरकार ने ऐसा किया था अभी ई वेस्ट मैनेजमेंट रूल दो हज़ार बाईस लॉन्च किया ताकि इस दिशा में हम आगे बढ़ पाएँ, ठीक है। इसके अलावा जैसे आजकल बात चल रही है कि सर्कुलर इकोनॉमी से इसको कैसे जोड़ा जा सकता है, क्यों ये वेस्ट मैनेजमेंट हमारे लिए सर्कुलर इकोनॉमी के लिए इंपॉर्टेंट है। आप ये जानते हो सर्कुलर इकोनॉमी का मतलब क्या होता है। देखो यार, सर्कुलर इकोनॉमी का मतलब ये होता है जैसे ये चीज़ इसके काम आ गई, यहाँ से यहाँ से यहाँ से, मतलब आप कह सकते हो जैसे हमने कोई चीज़ बनाई, जैसे कोई प्लास्टिक का कोई आइटम बना हुआ है, ठीक है, ये ख़राब हो गया एक समय के बाद में, तो इसको मतलब एक रिसाइकल मैनेजमेंट के माध्यम से फिर से इसको प्लास्टिक को पिघला के फिर से इस अर्थव्यवस्था में लाया गया। यानी इस इससे फ़ायदा क्या होगा कि एक तो हम संसाधनों का सदुपयोग कर सकते हैं, दूसरा जो इन्वायरमेंट पर दबाव पड़ता है वो कम पड़ेगा, तीसरा दक्ष इकोनॉमी हासिल कर सकते हैं, चौथा एक मतलब इकोनॉमी के अंदर बहुत सारी बी, बीच में क्या हो सकते हैं, छोटी छोटी इंडस्ट्री बन सकती है, सबको फायदा होने वाला है। तो ऐसा हमें करना चाहिए, ठीक है। सर्कुलर इकोनॉमी का मतलब वही दक्ष इकोनॉमी, कंजप्शन, प्रोडक्शन, इन सब इस सबको लेकर है, ठीक है। हमारा दक्ष मतलब प्रबंधन होना चाहिए, प्रोडक्शन ऐसा होना चाहिए, ऐसी बातों को लेकर सर्कुलर इकोनॉमी की बात चलती है, ठीक है। हिंदी में थोड़ा सा इसको परिपत्र अर्थव्यवस्था बोलते हैं, लेकिन आप हिंदी में सर्कुलर इकोनॉमी लिख देना, ठीक है। सर्कुलर कैसे लिखते हैं, ऐसा लिखते हैं ना, सर्कुलर इकोनॉमी, सर्कुलर अर्थव्यवस्था लिख देना, कोई दिक्कत नहीं है, या ब्रैकेट में इंग्लिश वाला डाल देना। तो इनको लेकर ज़्यादा कंफ्यूज कंफ्यूज माइंड में मत रखना, कंफ्यूजन नहीं होना है, ठीक है।
तो एक तो ये पॉइंट हो गया। साथ में जैसे क्या हो रहा है कि आजकल इलेक्ट्रॉनिक्स की हम देख रहे हैं मांग बहुत ज़्यादा बढ़ रही है, इसमें बहुत ज़्यादा जो रेयर अर्थ मटेरियल होते हैं वो हमें उनको चाहिए। हम जानते हैं ये कुछ ही देशों के पास में, जैसे चिप बनाने के लिए सिलिकॉन, ये क्या बहुत सारी धातुएं ऐसी चाहिए होती है ना, पैलेडियम से लेकर, तो ये भी ज़रूरी है कि क्यों ना हम इनका जो हमारे पुराने ख़राब हो गए उन्हीं से हम चीज़ें निकाल सकते हैं, ताकि हमें बाहर से ज़्यादा नहीं मंगाना पड़े। हमारी इकोनॉमी पर काफ़ी बर्डन पड़ता है जब हम बाहर से मंगवाते हैं। जैसे आप देखते हो ना आजकल चीन से, दक्षिणी कोरिया से या और देश से जहाँ से हम ऐसे खनिज मंगवाते हैं या ऐसी धातुएं मंगाते हैं जिनसे ये चिप सर्किट बनते हैं, आजकल काफ़ी ज़्यादा चल रहा है इनका। तो ये काफ़ी दुर्लभ धातु होती है, बहुत महंगी होती है, हमारी जी डी पी जी डी पी या चालू खाता घाटा जो है उसको बढ़ाने में योगदान देती है। तो क्यों ना ऐसा किया जाए, ठीक है। और इसमें कहते भी हैं कि धरती पर जो पैदा होने वाला हर संसाधन है एक संसाधन है, बेकार नहीं होता वो, उसको फेंको मत, उसको काम में लो। इसके अलावा जैसे यदि हम ये देखें कि विनिर्माताओं को पुराने जो कलपुर्जे हैं पुनः इस्तेमाल करने के लिए से कोई नीतिगत पहल हम करें, ठीक है, ऐसे हो सकती है, ऐसी बहुत सारी चीज़ों में होती भी है, ठीक है। इसके अलावा जैसे चीन दो हज़ार उन्नीस तक चीन ने सुनिश्चित किया था कि उनके जो द्वितीय कच्चे माल का है उसका पाँच प्रतिशत नए उत्पादों के निर्माण में चला जाए, ठीक है। वो उन्होंने ऐसी पॉलिसी बनाई कि जो पुराना माल है ना, जो खराब हो चुका है, उसको उसके नए उत्पाद बने, उन्होंने ऐसी पॉलिसी बना दी। जैसे भारत सरकार अभी बहुत सारी चीज़ों में बना रही है, आप कह सकते हो ऐसी है ना, जो पुरानी गाड़ियाँ हैं, जैसे दिल्ली के अंदर पुरानी गाड़ियाँ हैं उनके लिए स्क्रैप जो पॉलिसी आई थी है ना, इस तरीके से देख सकते हो आप। इसके अलावा जैसे हमारी सरकार ने भी टारगेट लिया कि दो हज़ार तीस तक हम पैंतीस परसेंट का ये लक्ष्य रहते हैं कि कैसे इनको पुनः उपयोग में लिया जाए इन चीज़ों को, तो ऐसा बना सकते हैं। इसके अलावा कैसे इसका रिसाइकिल किया जा सकता है, क्या क्या हो सकता है, कौन आ सकता है इसमें, तो आप कह सकते हो एक तो पी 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 मॉडल आ सकता है ना, प्राइवेट पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप इसमें इंटरेस्ट ले सकती है, क्योंकि इसमें क्या चाहिए, इसमें हमें एक सप्लाई चेन चाहिए, रिवर्स सप्लाई चेन बना सकते हैं हम, ठीक है। जैसे सप्लाई चेन किसकी बनी हुई है अभी तो, जैसे कोई कंपनी होती है ना, जैसे कोई कंपनी मोबाइल बनाती है, कोई भी एक कंपनी है कोई मोबाइल बनाती है, ठीक है, तो ये मोबाइल बनाने के लिए बहुत सारे उसको क्या चाहिए, कच्चा माल चाहिए, तो उसको प्लास्टिक भी चाहिए, उसको जैसे आप कह सकते हो जो चिप वगैरह बनाने के लिए जो भी संसाधन वो चाहिए, और भी उसको कई प्रकार के आइटम चाहिए। तो वो क्या करती है, असेंबल करती है फिर अपनी कंपनी के अंदर, यहाँ से मोबाइल बना तो फिर मोबाइल क्या करता है, फिर उपभोक्ताओं के पास डिस्ट्रीब्यूट कर देती है। एक सप्लाई चेन बनी हुई है ना, उपभोक्ताओं के पास चली गई। अब लेकिन उपभोक्ताओं के पास ही मोबाइल ख़राब हो गया, मान लो ये मोबाइल या लैपटॉप ख़राब हो गया, तो ये सप्लाई चेन रिवर्स वाली नहीं है, उनके पास वापस आने वाली नहीं है। देखो ये सप्लाई तो बहुत बढ़िया से बनी है, तभी तो लोग खरीद रहे हैं इतना, कंपनियाँ मोटा मुनाफा कमा रही है ना। तो यही कंपनी अपनी थोड़ी जिम्मेदारी ले ना, क्योंकि आजकल ये हो गया कि ये कंपनियाँ तो चाहती हैं कि नए नए मोबाइल इनके बिके, ठीक है, लेकिन हम एक ऐसी पॉलिसी बना दें कि नहीं ऐसा नहीं, आपको जो नया जो उत्पाद बनाने के लिए आप थोड़ा सा पुराना वाला भी इस्तेमाल करो, ठीक है, पुराना जो कचरा है उसको इस्तेमाल करो, या आप अपनी एक रिवर्स सप्लाई चेन बनाओ ताकि उपभोक्ताओं के पास जो मोबाइल ख़राब हो गए ना, आजकल कई जगह ऐसे देखने को भी मिलता है, जैसे अमेजन पर ऐसी डील आती है कि आप अपना पुराना मोबाइल दे दो और नया खरीद लो, ऐसी डील आती है। तो ऐसा हो सकता है, मे बी रिवर्स सप्लाई चेन बन सकती है। तो उपभोक्ताओं के पास यदि कोई मोबाइल ख़राब हो गया, तो जैसे मोबाइल पहले दस हज़ार रुपये में उपभोक्ता ने लिया था, तो ये कंपनी कहती है कि हज़ार रुपये में वापस ले लेते हैं ऐसा, तो इससे फ़ायदा होगा उपभोक्ताओं को भी, क्या होगा, पुराने माल का दाम मिल जाएगा, तो वो फिर से उस रिवर्स सप्लाई चेन में देना पसंद करेगा। या उनके आउटलेट बन सकते हैं ऐसे, जहाँ पे नए आउटलेट बनते हैं, नई नए उनके मोबाइल फ़ोन बिकते हैं, वहाँ पे उसके पास में ऐसे कुछ रिवर्स सप्लाई चेन के आउटलेट बन सकते हैं। तो ऐसा हो सकता है, पॉसिबल है। तो आपके पास कीवर्ड क्या मिल गया, रिवर्स सप्लाई चेन।
रिवर्स सप्लाई चेन कीवर्ड मिल गया आप, तो ऐसे कीवर्ड इस्तेमाल करना। अदरवाइज क्या करोगे, ई वेस्ट का क्वेश्चन आएगा उसमें तुक्केबाजी करोगे, अच्छे कीवर्ड इस्तेमाल नहीं करोगे, अच्छे एग्जाम्पल नहीं दोगे, डाटा नहीं दोगे, कहाँ से नंबर आएंगे, ठीक है। ये आ गया पीपी मॉडल का इस्तेमाल करना, रिवर्स सप्लाई चेन का बात करना। आप इसमें ऐसा कह सकते हो बहुत सारे भौगोलिक क्लस्टर बन सक क्लस्टर बन सकते हैं, ज्योग्राफिकल क्लस्टर यानी हब बन सकते हैं इन चीज़ों को लेकर, जहाँ पे रिसाइकिल की चीज़ें हों। तो इसमें क्या हो सकता है, इसमें ये हो सकता है कि साथ में हमें क्या चाहिए, बहुत सारा पैसा चाहिए, चुनौती चाहिए कि निवेश कौन करे इनमें, तो उसको लेकर सरकार हो सकता है कोई इंसेंटिव स्कीम लेकर आए, सरकार कोई सब्सिडी दे उनको, छूट दे टैक्स में, तो ऐसा संभव है। आगे जैसे चुनौतियाँ क्या है, तो चुनौती सबसे बड़ी क्या है, अनौपचारिक क्षेत्र सबसे बड़ी चुनौती है। इसके अलावा जो जैसे कैसे मतलब इनको डंपिंग करते हैं या इनको कैसे आप कह सकते हो रिसाइकल करते हैं, तो इससे कुछ इन्वायरमेंट की जो चीज़ें हैं उनको भी बहुत ज़्यादा नुकसान होता है, उनको भी कैसे हम ट्रैक करें वो भी एक मुश्किल है। इसके अलावा बुनियादी जो ढांचे की समस्या है कि हम कैसे ये साइकिल बनाएंगे, कैसे रिसाइकल बनाएंगे। इसके अलावा क्योंकि सबसे बड़ी समस्या किस बात की आती है कि प्रारंभिक जो पूंजी लागत है बहुत ज़्यादा है। ये क्या है, इनिशियल कैपिटल कॉस्ट जो है इसमें, क्योंकि ये क्या है, इसमें बहुत ज़्यादा पूंजी चाहिए सप्लाई चेन क्रिएट करने के लिए, बहुत आप कह सकते हो शुरुआती स्तर पर बहुत पैसा लगाना पड़ेगा, तो कौन आया आगे, है ना, ये भी एक समस्या है। तो ये चुनौतियाँ हैं। तो इस क्वेश्चन में हमने क्या बात की, आपके लिए बिल्कुल ये मॉडल आंसर है। अब आपके पास क्वेश्चन का जवाब है कि जो क्वेश्चन हमने बनाया था ना कि इंट्रोडक्शन में क्वेश्चन क्या था कि क्या भारत में ई वेस्ट की क्या समस्याएं हैं, चुनौतियाँ, समाधान। तो इंट्रो में क्या डालोगे, जो हमने बार बार बात कर ली कि ये रिपोर्ट डालोगे, भारतीय इलेक्ट्रॉनिक क्षेत्र में चक्रीय अर्थव्यवस्था की रिपोर्ट डालोगे। फिर आप क्या समस्या और चुनौती की बात करोगे, तो समस्या में बहुत सारी समस्या हमने देखी। समस्या किस बात की है, एक समस्या तो है कि हमारे यहाँ असंगठित क्षेत्र में ज़्यादा है ये, ठीक है, असंगठित क्षेत्र में हो गया। दूसरी समस्या क्या है कि सप्लाई चेन नहीं है हमारे पास, सप्लाई चेन है ही नहीं, क्रिएट अभी की नहीं की, रिवर्स सप्लाई चेन हमने क्रिएट नहीं की अभी। और क्या हो सकता है, प्रारंभिक जो पूंजी लागत है, कैपिटल जो है कहाँ से लाएंगे। इसके अलावा आप पॉलिसी मेकिंग को लेकर भी बात कर सकते हो, नीति निर्माण, इन कानून की भी बात कर सकते हो। तो ऐसे करके पांच छह आपने समस्या बताई। समाधान में क्या बताओगे, समाधान में देखो ये कीवर्ड हमने लाए थे, कीवर्ड कौन सा, रिवर्स सप्लाई चेन, ये नया वर्ड आ गया, रिवर्स सप्लाई चेन की बात कर सकते हो आप। इसमें पी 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 मॉडल की बात कर सकते हो, ठीक है, आप इसमें इंसेंटिव की बात कर सकते हो, आप इसमें उपभोक्ता जागरूकता की बात कर सकते हो, ठीक है। आजकल बहुत सारे ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर ऐसी चीज़ें चल रही है, उनका एग्जाम्पल दे सकते हो, ठीक है। ऐसे करके मतलब सरकारी लेवल पे, अच्छे पॉलिसी लेवल पे क्या हो सकता है उनकी बात कर सकते हो। सरकार की जो पॉलिसी आई थी दो हज़ार बाईस की जो गाइडलाइन आई थी उसके बारे में बता सकते हो, ठीक है। तो आपका मॉडल आंसर तैयार है और one of the best marks दिलाएगा आपको। यदि ऐसा क्वेश्चन डायरेक्ट इनडायरेक्ट कहीं भी आ गया तो आपको अच्छे मार्क्स दिलाएगा। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन भी कैसा आया पहले देख लेते हैं एक बार, इस टॉपिक से जुड़ा हुआ कैसा क्वेश्चन आया। देखो प्री एग्जाम में तो कैसे क्वेश्चन आते हैं आप जानते हो, ऐसी धातुओं के लेकर क्वेश्चन आते हैं। ई अब ई वेस्ट को लेकर ही आया है, सेम सेम क्वेश्चन आया। कौन कौन सी धातु चाहिए, देखो यहाँ पे ये सब धातु लिखी हुई है, ठीक है। इसके अलावा देखते हैं क्वेश्चन कैसा आया था ये देखना आप कि निरंतर उत्पन्न किए जा रहे किए जा रहे या फेंके जा रहे ठोस कचरे की विशाल मात्राओं के निस्तारण में क्या क्या बाधाएं हैं। ये देखो वो ऊपर वाला इसमें इस्तेमाल हो सकता है एकदम, और मतलब कैसे हम इनको सुरक्षित कर सकते हैं, हटा सकते हैं। लगभग सेम टॉपिक पर क्वेश्चन आया दो हज़ार अठारह में जी एस थ्री में आया है, ठीक है। आगे देखते हैं यह है हीट इंडेक्स का जो ज्योग्राफी का टॉपिक आपका, ये आपके जी एस फर्स्ट में भी काम आएगा ज्योग्राफी में, और G S three disaster management में काम आ सकता है, क्योंकि हमने कई बार क्या देखा, हीट वेव से लेकर कई सारी चीज़ें देखी है जहाँ पर आपदा डिजास्टर के लेकर कई आप चुनौतियाँ देखते हो। कभी साइक्लोन का क्वेश्चन आता है, कभी फ्लड का आता है, कभी ड्रोट का आता है, कभी किसका हीट का, इनका क्वेश्चन आना बाकी है, ठीक है। अभी देखा कम देखा गया है ऐसे क्वेश्चन तो आ सकता है, ठीक है। तो अभी हाल ही में क्या महसूस किया गया था, ईरान के तटीय क्षेत्रों में जो तापमान है बहुत ज़्यादा सत्तर डिग्री सेल्सियस के आसपास देखा गया था। वहाँ का जो हीट इंडेक्स है, आप कह सकते हो वहाँ का हीट इंडेक्स आप बहुत ज़्यादा देखा गया था, ठीक है। यहाँ पे हीट इंडेक्स की बात चल रही है, तो नॉर्मली आपको थोड़ा सा हीट इंडेक्स समझा देता हूँ। हीट इंडेक्स का मतलब क्या होता है, इसके अंदर विशेषकर एक तो टेम्परेचर शामिल होता है, साथ में इसमें जो ह्यूमिडिटी आर्द्रता जो होती है, रिलेटिव ह्यूमिडिटी, सापेक्षिक आर्द्रता, रिलेटिव ह्यूमिडिटी इसमें शामिल होती है। देखो सामान्य टेम्परेचर का मतलब क्या होता है, जो टेम्परेचर अभी आपके आसपास में है। रिलेटिव ह्यूमिडिटी बहुत ज़्यादा भयंकर होती है, आप कह सकते हो। इसका मतलब क्या होता है, सापेक्षिक आर्द्रता का मतलब होता है कि जैसे एक आपका कमरा है, वहाँ पर कितना तापमान है और साथ में जैसे उस कमरे में कितनी क्षमता है आर्द्रता आने की और कितनी वहाँ पर है, रियल में कितनी आर्द्रता अभी वहाँ पर है और कितनी उसकी क्षमता है, उसको ऐसे मापते हैं। सापेक्षिक आर्द्रता का मतलब क्या हो गया, जब आप ज्योग्राफी एन सी ई आर टी पढ़ोगे या हम ज्योग्राफी जो सीरीज चल रही है उसके अंदर पढ़ेंगे इसको, तो सापेक्षिक आर्द्रता का मतलब क्या होता है, जैसे आप एक आपका कमरा है उसमें अभी कितनी आर्द्रता है, जैसे मान के चलते हैं सत्तर प्रतिशत आर्द्रता है, लेकिन आपके कमरे की जो क्षमता है सौ प्रतिशत है, ठीक है ना, समझ रहे हो ना आप, ऐसे करके इसको निकाला जाता है। तो कितनी आपकी क्षमता कितनी वर्तमान में है उसको हम रिलेटिव ह्यूमिडिटी के रूप में मापते हैं और ये टेम्परेचर के साथ होता है। तो जो हीट इंडेक्स होता है, हीट इंडेक्स में मुख्य रूप से कौन सी बातें शामिल होती है, दो बातें आप मान के चलना, एक टेम्परेचर, रियल टाइम जो टेम्परेचर है, और दूसरा रिलेटिव ह्यूमिडिटी, आर्द्रता। इसका मतलब देखो एक सिंपल बात समझना, एक तो गर्म पानी है उसमें हाथ डालो, एक गर्म भाप उसमें आप डालो, हाँ तो गर्म पानी तो नॉर्मल जैसे टेम्परेचर होता है, एक जो भाप वाला पानी होता है ना उसमें हाथ डालोगे, जैसे आप चाय बनाते हो कभी है ना, तो अचानक उसका ढक्कन, या कभी रोटी सब्जी बनाते हो मान लो, तो जैसे आप उसका ढक्कन हटाते हो, ठीक है, तो जो सब्जी का बर्तन है, अब आपका हाथ कितना जल्दी मतलब ऐसे जल जाता है ना, जबकि नॉर्मली ऐसा होता है गर्म पानी में उतना नहीं जलता, तुलना करेंगे तो तो उसमें क्या होता है, रिलेटिव ह्यूमिडिटी या जो लेटेंट हीट होती है, गुप्त उष्मा होती है, उसमें होती है। सेम इसमें ये होता है, जो हीट वेव वगैरह होती है उनमें यही चीज़ें काम करती है। प्रैक्टिकल रूप से जो चीज़ें हमने अभी डिस्कशन की समझ पाए हो तो ठीक है, नहीं गूगल कर लेना, यूट्यूब देख लेना, ठीक है, मोटा मोटी यही बातें हैं। तो ये हीट इंडेक्स क्या है, तो इसमें यही चीज़ें शामिल की जाती है। अभी हमने देखा विशेष रूप से इसमें तापमान और इसमें सापेक्षिक आर्द्रता, रिलेटिव जो ह्यूमिडिटी है वो इसमें शामिल की जाती है। इसके आधार पर इसके इंडेक्स को मापा जाता है, ठीक है। जो हीट इंडेक्स है उसमें मुख्य रूप से क्या है, टेम्परेचर और रिलेटिव ह्यूमिडिटी मापा जाता है। और विशेषकर ये इसको हीट वेव यहाँ से जैसे जहाँ पर ज़्यादा तापमान होगा वहाँ से हीट वेव जनरेट हो जाएगी और हीट वेव बहुत ज़्यादा प्रभावित करती है। क्यों प्रभावित करती है, जैसे विशेषकर उसमें क्या होता है, ह्यूमिडिटी भी होती है, साथ में एक समस्या होती है, जैसे जैसे हमारे कभी पसीना आता है तो पसीना वैसे सूख जाता है। क्यों सूख जाता है, क्योंकि वाष्पीकरण होता है। लेकिन जब वर्षा वर्षा के समय देखना आप, जब ह्यूमिडिटी बहुत ज़्यादा हो, आर्द्रता बहुत ज़्यादा हो और हमें पसीना आ रहा हो, तो हम क्या महसूस करते हैं, चिपचिपा सा महसूस करते हैं, क्योंकि हमारा पसीना सूख नहीं रहा है, तो हमें बेचैनी सी होती है, दिल घबराता है, आपको डॉक्टर के पास जाना पड़ सकता है, ठीक है। सेम इसमें यही होता है, जो रिलेटिव ह्यूमिडिटी होती है इसमें यही होता है।
तो क्या ताप सूचकांक मापना महत्वपूर्ण है? बिल्कुल इसका मापना चाहिए। जैसे हम विशेषकर जो जो भी हमारा टेम्परेचर आसपास में हवा की नमी है, टेम्परेचर है, उसका मतलब ताप सूचकांक में इनमें बहुत ज़्यादा फर्क पड़ता है। क्योंकि जैसे विशेषकर हम क्या देखते हैं, हीट वेव के दौरान ये चीज़ें ज़्यादा देखते हैं, ठीक है। हीट वेव में जैसे कई जगह आता है ना कि एक चीज़ है कि जैसे एक तो हीट वेव आ रही है राजस्थान में, एक आ रही है तमिलनाडु या मतलब जो तटीय क्षेत्र है वहाँ पे। तो भारत में भी ऐसा देखा गया है कि उन, उन उस क्षेत्र में जहाँ से तटीय क्षेत्र है ना, जहाँ पे वहाँ पे लोगों की मृत्यु ज़्यादा होती है, जबकि राजस्थान है यहाँ पे नहीं होती है। तो इसका मतलब क्या था, यहाँ पे जो राजस्थान है वहाँ पे गर्मी ज़्यादा है, ह्यूमिडिटी कम है, तो वाष्पीकरण आराम से हो जाता है, लोगों का पसीना सूखता है और शरीर ठंडा रहता है। लेकिन ऐसे क्षेत्र जहाँ पे आसपास में वाटर बॉडीज है, तटीय क्षेत्र है, वहाँ पे क्या होता है, टेम्परेचर जब ज़्यादा होता है, हीट वेव जनरेट होती है। जैसे विशेष क्या होता है, जो पठारी क्षेत्र है, भारत के जो आंतरिक पठारी क्षेत्र है, वहाँ से जब हीट वेव तटीय इलाकों की ओर चलती है तो वहाँ से क्या होता है, ऑलरेडी वहाँ पे ह्यूमिडिटी ज़्यादा होती है, तो वातावरण में आर्द्रता अधिक ज़्यादा होगी तो लोगों का पसीना नहीं सूखेगा, तो टेम्परेचर ज़्यादा होगा, पसीना नहीं सूखेगा, आर्द्रता ज़्यादा होगी तो लोग क्या करेंगे, बेचैनी अनुभव करेंगे। तो यही क्या होता है, हीट वेव में ज़्यादा नुकसान साउथ इंडिया में ज़्यादा होता है। कभी न्यूज़पेपर आप पढ़ते हो तो उसमें ऐसी चीज़ें आती है, क्या कारण है कि मतलब हीट वेव वहाँ पर ज़्यादा नुकसान पहुँचाती है। कभी कभी आप यूपी और बिहार में भी देखना, वहाँ पे भी बहुत सारी नदियाँ हैं, ठीक है, वहाँ पे भी जो हीट वेव है ना ज़्यादा इंपैक्ट डालती है लोगों को, ज़्यादा नुकसान पहुँचाती है। अभी हाल ही में जैसे हमने यूपी में देखा, यूपी का बहुत सारे ऐसे जिले हैं जहाँ पे हीट वेव के कारण लोगों की मृत्यु हुई है, तो वहाँ पे बहुत सारी वाटर बॉडीज हैं, नदियाँ हैं, झीलें हैं, ठीक है। जबकि राजस्थान में ऐसा नहीं है। राजस्थान के अंदर लोगों का जैसे हमारा जो पसीना है, अभी जैसे हम गर्मी बहुत है अभी महसूस कर रहा हूँ मैं, तो पूरा पसीने से भरा हूँ, आराम से जो ठंडक महसूस हो रही है, बेचैनी अनुभव नहीं हो रही है, क्योंकि मेरे <laughs> जो अभी जहाँ बैठा हूँ कमरे में क्या है, तापमान ज़्यादा है, वाष्पीकरण मेरा हो रहा है, पसीना आ रहा है, शरीर ठंडा हो रहा है, एकदम प्रैक्टिकल समझ लो इस बात को। वहीं आप अभी किसी मतलब नदी के किनारे या सागर के किनारे आप बैठो, वहाँ पे आर्द्रता बहुत ज़्यादा है, तो आप बेचैनी अनुभव करोगे, जैसा कि अक्सर चिपचिपा महसूस करते हैं हम गर्मी के दौरान, ठीक है। यही मामला चलता है और ये प्रैक्टिकल चीज़ें जो हमारे जीवन को प्रभावित करती है, तो ऐसे क्वेश्चन आते हैं, ठीक है। तो उच्च आर्द्रता मानव शरीर को कैसे प्रभावित करती है, इसमें वही चीज़ें दी गई जो अभी हमने डिस्कशन किया, एक बार पढ़ लेना काम बन जाएगा, कुछ नहीं है, जो हमने डिस्कशन किया वही है, पसीना सूखता है नहीं सूखता है, ठीक है, ठीक है। अनु इसके क्या उपाय कर सकते हैं, हीट वेव से लड़ने के लिए हम क्या उपाय कर सकते हैं? तो एक तो ये है कि हमारा जो लोगों को चेतावनी दी जाए हीट वेव के से, मतलब आप आजकल तो आपके मोबाइल में मैसेज आते हैं कि आपके एरिया में इतना तापमान होने वाला है, साइक्लोन आने वाला है, तो लोगों को चेतावनी दी जाए कि लोग मतलब किस समय, अच्छा इसमें काम के समय जैसे विशेषकर अपने यहाँ मानक उतने अच्छे नहीं है मजदूरों को लेकर, श्रमिकों को लेकर। जैसे मैं दुबई की बात करता हूँ, हमारे आसपास बहुत सारे लोग दुबई में रहते हैं, तो उनसे बात करता हूँ तो वो लोग कहते हैं कि वहाँ जब बहुत ज़्यादा गर्मी पड़ती है तो दोपहर के समय तीन चार घंटे पाँच घंटे उनकी छुट्टी रहती है, काम पे मतलब जाने की उनको नीड नहीं होती, उनके काम के घंटे अलग होते हैं, ठीक है। हमारे यहाँ तो चलो चलता है, ऐसे ही चल रहा है, कोई ध्यान नहीं देता। तो इसमें क्या होता है, इसमें ये ज़रूरी है कि जैसे हीट वेव जब होती है, विशेषकर अभी मैं अपने आसपास देख रहा हूँ, यहाँ पे फसलों की कटाई चल रही है, अभी बाजरा इनकी कटाई चल रही है, और बाहर इतनी गर्मी है, मतलब जैसे एक नॉर्मल व्यक्ति है ना वो तो नहीं जा सकता है, लेकिन बेचारे जो श्रमिक है, मजदूर है, वहाँ पे इस समय हम क्या बोलते हैं उसको, कड़बी काटना, बाजरे को बोलते हैं कड़बी कट रही है अभी, तो बेचारे वो कर रहे हैं काम, मजबूरी है, सबका परिवार पालना है, लेकिन इतनी भयंकर गर्मी है, मतलब जैसे मैं अपनी बात करूँ, मैं नहीं जा सकता अभी खेत में दोपहर में, ठीक है, इतनी गर्मी लगती है, आप इस चीज़ को महसूस कर सकते हो।
तो ये चीज़ें हैं। तो इन इसमें मैं आपको प्रैक्टिकल समझाना चाह रहा हूँ कि जहाँ पे भी ऐसी हीट वेव की समस्या होती है, चाहे आप यूपी बिहार की बात करो, विशेषकर ऐसी घटनाएं जहाँ पे घटी है, तो वहाँ पे जो काम का समय है ना, जैसे दस बजे के बाद में, ग्यारह बजे के बाद में, ऐसा नहीं होना चाहिए। ग्यारह से दोपहर तीन चार बजे तक बीच में छुट्टी होनी चाहिए। सुबह अर्ली मॉर्निंग में कर लो, पाँच छः बजे कर लो। जैसे हमारे यहाँ थोड़ा सा एक सुधार मैं देख रहा हूँ, प्रैक्टिकल आपको बात बताता हूँ कि आजकल जो मतलब जो लोग अच्छे हैं, जो किसान अच्छे हैं, तो वो क्या करें, जो उनके श्रमिक है वो पाँच बजे आ जाते हैं अर्ली मॉर्निंग में ना, तो पाँच से बारह के बीच में काम कर लेते हैं, उनके घंटे उतने बन जाते हैं जितना दिन में काम करेंगे वो पाँच से सुबह दस से पाँच करेंगे उतना वो जल्दी अर्ली मॉर्निंग में कर जाते हैं, और फिर शाम को आ जाते हैं, फिर शाम को दो चार घंटे और। तो ऐसा भी कई जगह हो रहा है। तो ये हो सकता है प्रैक्टिकली कि उनके काम का समय डिसाइड कर लें हम, ठीक है। ऐसी चेतावनी सब इन चीज़ों को आप शामिल कर सकते हो। आगे जैसे आदित्य एल वन है, तो इस टॉपिक ये टॉपिक वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, आने वाले वक्त में हर एग्जाम में आएगा। वैसे इसको लेकर मैं एक अलग से वीडियो बना चुका हूँ, आपकी इतनी हिम्मत तो देखने की तो एक वीडियो देखना। इसको डेडिकेट वीडियो में बना, बनाया मैंने आठ दस मिनट का, जिसमें पूरा कवर किया आदित्य एल वन को। यहाँ पे मोटा मोटी कर लेते हैं। एक तो आपको ये पता होना चाहिए कहाँ पे इसको स्थापित किया है। जैसे ये जानते हो आप, ये सन है यहाँ पे, ये हमारी अर्थ है, ठीक है। तो ये एल वन पे स्थापित किया गया है। एल वन का मतलब क्या होता है, एक ऐसी जगह होगी जैसे हमारे यहाँ से होगी one point five million kilometre दूर हो गई। सूर्य तो बहुत ज़्यादा दूरी पर है, डेढ़ सौ मिलियन किलोमीटर पर है, ये दूरी कितनी वन पॉइंट फाइव मिलियन है। तो इससे क्या है, यहाँ पे जो हम ये अपनी जो सोलर आप कह सकते हो, वेधशाला जो भी कह सकते हो, दूरबीन वगैरह यहाँ पे स्थापित करने से फ़ायदा ये होगा कि सूर्य का हम काफ़ी अध्ययन कर सकते हैं। और इसको क्यों छोड़ा गया है, विशेषकर सूर्य का जो एटमोस्फियर है, आप उसका बाहरी जो क्रोमोस्फीयर कह सकते हो, कोरोना कह सकते हो, कैसे वहाँ से जो सोलर तूफान आते हैं, चक्रवात आते हैं, उनका हम अध्ययन करेंगे, जो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव आती है उनका हम अध्ययन करेंगे, तो इसको लेकर छोड़ा गया है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, आने वाले एग्जाम में आएगा। कई बार हम डिस्कशन कर चुके हैं, तो यहाँ पे इसको मैं डिस्कशन नहीं करूँगा, क्योंकि आप भी यदि लगातार आप मेरे ये लेसन फॉलो करें तो आपको पता है कि हमने डिस्कशन कर लिया है, इसका दो बार हो चुका है, तो दोबारा आज यहाँ करने की नहीं है। ये तो इस महीने का करंट अफेयर था तो मुझे शामिल करना पड़ा। तो ये कौन कौन से बिंदु इन पर रखना, क्या इसका उद्देश्य है, कौन से यान से छोड़ा गया है, सब आपको सब पता है, ठीक है। और क्वेश्चन कैसे आते हैं मेंस में, ये ध्यान रखना। जैसे लास्ट ईयर दो हज़ार इक्कीस में जेम्स वेब टेलीस्कोप छोड़ा गया था। अब इस डायग्राम में देख के बताओ जेम्स वेब टेलीस्कोप कहाँ छोड़ा गया है, यहाँ पे एल टू पे। जो जेम्स वेब टेलीस्कोप है एल टू पे है, हमारा वाला कहाँ एल वन पे है, ठीक है। ये क्या है, लोकेशन है, दो पिंड होते हैं उनके बीच में ऐसी पांच लोकेशन होती है जहाँ पे उनका जो गुरुत्वाकर्षण बल होता है मतलब बराबर होता है, ना तो इधर खिंचता है ना उधर, दोनों के बराबर होता है यहाँ पे। तो ऐसी पांच लोकेशन फाइंडिंग की गई है जहाँ पर हम आसानी से अपना सैटेलाइट वगैरह छोड़ सकते हैं, ठीक है। ऐसे क्वेश्चन आते हैं। इसके अलावा जैसे एक क्वेश्चन आ गया, ये जीएस फर्स्ट में आया था कि नासा का जुनो मिशन पृथ्वी की उत्पत्ति और विकास में समझने में सहायता किस प्रकार सहायता कर सकता है। अब देखो इसकी जगह आ जाए कि अपना इसरो का इसरो का जो आदित्य एल वन मिशन है वो सूर्य के वातावरण को समझने में किस प्रकार हमारी सहायता कर सकता है, ये क्वेश्चन फ्रेम हो सकता है। लेकिन ये क्वेश्चन हो सकता है जीएस थ्री में जाए, ठीक है। जीएस थ्री में जब क्वेश्चन आएगा ना तो उस पर बात करना है साइंस और टेक के हिसाब से, और यही क्वेश्चन जीएस वन में आ गया तो वहां पे ज्योग्राफी के हिसाब से बात करना है। अब ज्योग्राफी के हिसाब से कैसे बात करोगे कि कैसे मतलब हमारा ब्रह्मांड बना है, कैसे चट्टाने, कैसे इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव है, इस बात का विशेष ध्यान रखना। मैं एक छोटी सी बात समझाता हूँ, गौर करना इस बात का कि जैसे ये क्वेश्चन है कि नासा का जूनो मिशन पृथ्वी की उत्पत्ति और विकास को समझने में किस प्रकार सहायता करता है। अब यदि ऐसा एस्पिरेंट, ऐसा बच्चा जिसने यही पता नहीं कि उसका जीएस फर्स्ट का syllabus क्या है। जीएस फर्स्ट में ये टॉपिक कहाँ कवर होता है, ज्योग्राफी, ज्योग्राफी के बारे में, ठीक है। तो ये क्वेश्चन आपको लिखना है ज्योग्राफी के एंगल से कि कैसे मतलब इस मिशन से पृथ्वी की जो चट्टानें हैं, ब्रह्मांड की उत्पत्ति है, जो हमारी पृथ्वी की आंतरिक संरचना है, जो हमने कोर मेंटल जो पढ़ा था, क्रस्ट पढ़ा था, उसके बारे में कैसे जानकारी मिलेगी, तो उस एंगल से लिखना था। सेम क्वेश्चन यदि जीएस थ्री में आ जाए तो वहाँ पे बात करनी है साइंस और टेक की, कि इसके क्या क्या कंपोनेंट है, क्या इसमें छोड़ा गया है, क्या उसका उद्देश्य होगा, ऐसे बात करनी है। तो इसी तरह से यदि आदित्य जो एल वन मिशन है, ठीक है, आदित्य एल वन आप कह सकते हो अपना जो सौर मिशन है, ये क्वेश्चन जीएस वन में आ जाए, जीएस वन में आ जाए तो उसको कैसे लिखोगे आप, ज्योग्राफी के एंगल से लिखना। कैसी बात करोगे, एक तो हम जानते हैं इसका उद्देश्य क्या है, जो हमारा आप कह सकते हो सौर जो चक्रवात आते हैं, सौर तूफान कह सकते हो उनको, चक्रवात कह सकते हो। इसमें क्या होता है, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक जो चुंबकीय चक्रवात आप कह सकते हो। तो इससे क्या होता है, ये हमारे जो कह सकते हो हमारे जो पृथ्वी है, ऐसी पृथ्वी है, तो उसके जो दो पोल होते हैं, नॉर्थ और साउथ, चुंबकीय भौगोलिक पोल होते हैं, इनको इनको प्रभावित कर सकता है। तो वहाँ पे एक तो बात इसकी करोगे कि ये अध्ययन करेंगे हम, इससे क्या होगा, जो हमारा हो सकता है आने वाले वक्त में ऐसा कोई सौर चक्रवात है जो हमारा इलेक्ट्रोमैग्नेटिक जो चक्कर है उसको तोड़ दे, और इससे क्या होगा, पृथ्वी पर बहुत ज़्यादा तबाही आ सकती है, हमारे संचार वगैरह सब नष्ट हो सकते हैं। तो इसको हम समझ लेते हैं तो हमारे फायदा होगा। तो ये ज्योग्राफी से हम बात कर रहे हैं, ज्योग्राफी के एंगल से बात कर रहे हैं। इसके अलावा क्या होगा कि जैसे जो सूर्य है, सूर्य का जो तापमान है, तापमान विशेषकर कहाँ पे होता है, कोरोना जो क्षेत्र है उसमें सबसे ज़्यादा होता है, कितना मिलियन डिग्री सेल्सियस होता है कोरोना में। और उसका जो फोटोस्फीयर है या आप कह सकते हो उसका क्रोमोस्फीयर, उसका तापमान कम होता है, पाँच छः डिग्री सेल्सियस ऐसा ही होता है, लेकिन कोरोना का बहुत ज़्यादा होता है। तो ऐसा कहते हैं कि जैसे जो हमारे अल्निनो लानिनो की घटनाएं होती है, अल्निनो लानिनो की घटनाएं, तापमान बढ़ना बढ़ना, जो वायुमंडल है, पवनों का चलना, ये सब किससे प्रभावित होता है, सूर्य के इस तापमान पर डिपेंड करता है। तो इससे हम ज्योग्राफी की बात करें, देखो ऐसे करके हम ज्योग्राफी की बात कर रहे हैं, ठीक है। तो ऐसा ही होना चाहिए, ऐसा ही पढ़ने का आपका तरीका होना चाहिए। आपको ये पता होना चाहिए कि आपका syllabus क्या है, क्वेश्चन कहाँ पे किस एंगल से पूछा गया है, तो आपका गलत नहीं होगा आंसर फिर, ठीक है। ये बात है। आगे बढ़ते हैं। आज लंबा लेसन हो गया क्योंकि कई दिनों का करंट अफेयर था। कई बच्चे सोच रहे होंगे मैं पढ़ाऊंगा नहीं, छोड़ दूंगा बीच में, ऐसा नहीं है, मैं भी तो आपके साथ पढ़ रहा हूँ, मैं भी तो यही पढ़ के एग्जाम दे के आऊँगा, ठीक है। तो ऐसी बात नहीं है, मैं अपने लिए भी पढ़ता हूँ, आपके लिए भी, दोनों के साथ हो जाता है यहाँ पे, है ना। तभी तो मन कर रहा है पढ़ने का, अभी अपनी एग्जाम एक बाकी है ना, मतलब कहने का मतलब बहुत अभी कम बताया मैंने <laughs> कि मेरा लास्ट अटेम्प्ट बाकी है दो हज़ार चौबीस वाला, अभी लास्ट ही है, मतलब अभी आप कह सकते हो फाइनल, फुल एंड फाइनल है। तो कोशिश करते हैं इसको अच्छा बनाने की कोशिश करते हैं, अपनी तरफ से फुल कोशिश करते हैं कि कोई कमी ना रह जाए, तो उस दृष्टिकोण से पढ़ते रहते हैं ये चीज़ें, तभी इतना मोटिवेशन मिलता है, ठीक, इतने लेसन बनाने का। क्योंकि खुद की पढ़ाई ये होता है यार, इस उम्र आता आते लास्ट तक ये होता है कि अब उतना पढ़ना नहीं रहता, तो कितनी किताबें पढ़े, तो एक मोटिवेशन मिलता है कि मुझे अपने दोस्तों को पढ़ाना है, बच्चों को पढ़ाना है, ठीक है। एक नया मोटिवेशन मिलता है कि आपको पढ़ाना तो मैं भी पढ़ूँ साथ में, है ना। ये मेरा मोटिवेशन है, क्योंकि कई बार आप लोग पूछते हैं सर मोटिवेशन कैसे बनाते हो, इस उम्र तक कैसे पढ़ पाते हो। तो कोई ना कोई ऐसा मोटिवेशन अपनी लाइफ में पैदा कर लो, बना लो उसको, मोटिवेशन अपने आप आ जाएगा। जैसे अभी मेरा मोटिवेशन है कि मुझे पता है मैं पाँच दिन अखबार नहीं पढ़ूंगा, न्यूज़पेपर नहीं पढ़ूंगा, तो आपके कमेंट आने लग जाएंगे, सर हिंदू नहीं आया, हिंदू नहीं आया, तो मुझे मोटिवेशन मिलता है, हाँ यार बच्चे, कुछ तो बच्चे हैं जो इंतज़ार कर रहे हैं, उनके लिए बनाना चाहिए, तो फिर ये बना लेते हैं, ठीक है। ये बात है, प्रैक्टिकल बात है, ठीक है। नेक्स्ट वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, ये टॉपिक कहाँ पे इंपॉर्टेंट है, ये भारत में जो फीमेल सुसाइड को लेकर ये एक अच्छा आर्टिकल, एक रिपोर्ट आई थी, ठीक है। हालांकि ये बहुत आप कह सकते हो हमारे लिए काफ़ी समस्याएं भी है, मतलब आर्टिकल अच्छा, आर्टिकल ठीक है, लेकिन वैसे कह सकते हैं हमारे लिए एक दुर्भाग्य की बात है कि हम ऐसा कर नहीं पा रहे हैं, इसको सोल्यूशन प्रोवाइड नहीं करा पा रहे हैं, ठीक है। तो आप ऐसे क्वेश्चन आते हैं अक्सर जी एस फर्स्ट में जो सोसाइटी है, जी एस टू के अंदर भी सोसाइटी के मुद्दे ऐसे, लेकिन जी एस फर्स्ट में ये क्वेश्चन आने की संभावना ज़्यादा है कि ऐसा क्या कारण है, ये रिपोर्ट आई थी इसमें बताया गया है, है ना। तो अभी क्या हुआ है, जैसे दस सितंबर कल था, तो यहाँ पे क्या था, विश्व आत्महत्या रोकथाम दिवस मनाया गया है। कभी कभी प्री में ऐसे क्वेश्चन आ जाते हैं कि ये जो सुसाइड रोकथाम जो दिवस है कब मनाया जाता है, prevention world suicide prevention day, इसकी शुरुआत दो हज़ार तीन से हुई थी। इसकी थीम दो हज़ार इक्कीस से वही सेम थीम है, कौन सी, क्रिएटिंग होप थ्रू एक्शन, मतलब काम के माध्यम से, कार्य करके हम कैसे क्या करें, आशा लाएं। हमें काम करना पड़ेगा, हमें इन जो भी हमारी समस्या है उन पर बातचीत करनी पड़ेगी। इसमें बहुत सारी समस्याएं, मानसिक समस्याएं हैं या घरेलू हिंसा की समस्याएं हैं, उन समस्या पर यहाँ पे बात की गई है, तो ऐसा कुछ ना सकता है। और भारत में आप मान सकते हो कि लगभग प्रतिवर्ष डेढ़ लाख लोग आत्महत्या करके मृत्यु उनकी होती है। डेढ़ लाख लोग, डेढ़ लाख संख्या बहुत बड़ी है, तो डाटा हमारे पास है, कहीं तो हमारे पास डाटा भी नहीं है, कितनी संख्या हो सकती है। आप ये देखो ना, आजकल कितने बच्चे सुसाइड कर रहे हैं, युवा लोग सुसाइड कर रहे हैं, कितनी महिलाएं सुसाइड कर रही है, क्या कारण है ऐसी, है ना, इनको भी देखना चाहिए। तो ऐसे क्वेश्चन है। तो इसमें क्या है कि ये बताया गया भारत में, मतलब भारत में आत्महत्या से मरने वाली महिलाओं की संख्या दो हज़ार इक्कीस में कितनी, पैंतालीस हज़ार के आसपास है। पैंतालीस हज़ार संख्या बहुत ज़्यादा है। और इनमें से आधी की फिफ्टी परसेंट कौन सी है, जो हाउस होम मेकर है, हाउस वाइफ है, होम मेकर आजकल वर्ड बोला जाता है, तो जो घर पे ज़्यादा काम करती है उनके साथ ये समस्या ज़्यादा है। कहीं ना कहीं बहुत सारी तनाव की समस्या है या उनके साथ जो होती है हिंसा, घरेलू हिंसा, उनकी समस्या इनके साथ जुड़ी हुई है, निश्चित रूप से जुड़ी हुई है। तो आप ये बताना, डाटा देखिए, एग्जाम्पल, कुछ ऐसा क्वेश्चन आता है सोसाइटी में, आता है ऐसे क्वेश्चन, सोसाइटी के मुद्दों पर हमें बात करनी पड़ेगी, आपको खुद को पता होना चाहिए कि हमारे आसपास क्या हो रहा है, ठीक है। तो इसमें डाटा देके बताया भी गया है कि कुल महिला महिला आत्महत्याओं में गृहिणियों की जो हिस्सेदारी है वो पिछले वर्षों में पचास परसेंट से ऊपर बनी हुई है। और समग्र जो आत्महत्या है उसमें भी गृहिणियों की हिस्सेदारी कितनी है, पंद्रह प्रतिशत के आसपास है। यानी टोटल जैसे हम कह सकते हैं कि डेढ़ लाख जो है, डेढ़ लाख में लगभग आप कह सकते हो जो हाउस वाइफ है या होम मेकर है उनकी जो है संख्या ज़्यादा है। टोटल डेढ़ लाख में से मतलब होगी इतनी ज़्यादा। तो इसमें भी जैसे हम टेबल टू देखेंगे, उसमें भी क्या अभी देखेंगे टेबल टू, उसमें भी सभी आत्महत्याओं में तीस प्रतिशत से अधिक क्या है, पुरुष और महिलाएं परिवार व विवाह संबंधी मुद्दों के कारण आत्महत्या करते हैं। तो कभी कभी ऐसे सोसाइटी वाले मुद्दे आते हैं ना कि किसानों की आत्महत्या होती है या बच्चों की आती है, तो उसमें आपको इंडिविजुअल कारण पता होना चाहिए। सोसान सॉरी किसान मतलब आत्महत्या क्यों करते हैं, या जो हाउस वाइफ है वो आत्महत्या क्यों करती है, ऐसे आपके पास रीजन होनी चाहिए।
जैसे टेबल फर्स्ट में क्या ये डाटा देखिए बताया गया है कि दो हज़ार इक्कीस का आपके पास डाटा है, इसमें हाउस वाइफ का डाटा है इक्यावन प्रतिशत है कुल जो आत्महत्या हुई है उसमें, ठीक है। तो ये डाटा आपके पास है। तो टेबल टू में भी ये दिया गया है कि जैसे लगभग आप कह सकते हो इसमें जो कारण रीजन क्या है, उसमें कारण ज़्यादा रीजन क्या है, पर, पारिवारिक कारण है या शादी वाले जो मामले उसमें उसकी वजह से आत्महत्या की दर बढ़ रही है, बड़ा रीजन है इनके अंदर, ठीक है, ये कारण बता सकते हो। इसके अलावा जैसे अलग अलग राज्य की बात करोगे, ये एक आपके पास एक इंपॉर्टेंट डाटा निकल के आया है कि जो आत्महत्या की दर है ना, ये दक्षिण भारत में ज़्यादा है, जहाँ पे आर्थिक रूप से जो राज्य बेहतर है, शिक्षा के दृष्टिकोण से, स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से बेहतर है, उन राज्यों में महिलाओं की जो ये आत्महत्या दर है वो ज़्यादा है। ऐसा क्यों है, ये अभी कारण बताया गया। विशेषकर जैसे यहाँ पे केरल, तमिलनाडु, तेलंगाना और कर्नाटक इस सूची में ऊपर है, तो ऐसा क्यों है? तो इसमें बताया गया है कि जैसे महिलाएं पढ़ लिख लेती है, ठीक है, अब वो पुरुषों से बर्दाश्त नहीं होता फिर <laughs> ठीक है, क्योंकि जो हमारी सोसाइटी है पैट्रियार्की सोसाइटी है, तो महिलाएं पढ़ लिख कर आगे बढ़ना चाहती है, तो पुरुष नहीं चाहता वो आगे बढ़े। आप जानते हो कि जैसे महिलाओं के साथ घर में कैसे व्यवहार होगा, उनको डिसीजन लेने नहीं दिया जाएगा। तो ये सब चीज़ें बताया गया कि यही कारण है, बेसिक कारण जो सोसाइटी कारण है, यही कारण है कि जो हमारे पारंपरिक जो सामाजिक मानदंड है ना, वो आधुनिक मूल्य के साथ टकरा रहे हैं। मतलब जो हस्बैंड है, जो पुरुष है, वो स्वीकार नहीं कर रहे हैं कि जो उन महिलाएं घर से बाहर निकल कर काम करें, जॉब करें, अच्छा मुकाम हासिल करें। तो ये एक बड़ा कारण इसमें बताया गया है, ठीक है। देखो आप देख सकते हो कि पढ़े लिखे लोग अच्छे होते हैं, उनका माइंडसेट अच्छा होना चाहिए, लेकिन यहाँ पे तो नहीं है, ठीक है। बहुत सारे मामलों में हमने देखा है कि जैसे जो भ्रूण हत्या होती है उसमें भी पढ़े लिखे लोग आगे नजर आते हैं, गरीब जो है, जो आप कह सकते हो अनपढ़, वो लोग ऐसा नहीं करते हैं, पढ़े लिखे लोग ज़्यादा करते हैं। तो ये सब चीज़ें एक सामाजिक जो बदलाव हो रहा है, संक्रमण काल से हम गुजर रहे हैं, उन चीज़ों के एग्जाम्पल यहाँ पे देखने को मिल रहे हैं। <clears throat> इसके अलावा जैसे जो हमारा पहले भी आया था दो हज़ार उन्नीस इक्कीस में राष्ट्रीय जो परिवार स्वास्थ्य सर्वेक्षण है, नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे दो हज़ार उन्नीस इक्कीस आया था, उसमें भी क्या बताया गया है, ऐसी समस्या बताई गई है कि जैसे महिलाओं को क्या होता है, उनको मतलब बहुत ही लिमिटेड उनको घूमने फिरने दिया जाता है, उनकी फाइनेंशियल जो आज़ादी है, आर्थिक जो स्वतंत्रता वो भी नहीं है। जैसे मैंने कई बार देखा है कि परिवार में महिलाएं कमाती है, कोई टीचर है, कोई और कुछ है ना, पैसे कमाती है, लेकिन उसके पैसे का खर्च करने का हक उनके हस्बैंड के पास में है, ठीक है, पुरुषों के पास में है। तो ये मतलब बिल्कुल गलत चीज़ें हैं और इनको मतलब वाकई ऐसा होना चाहिए, आज़ादी स्वतंत्रता मिलनी चाहिए। इसके अलावा बहुत सारे आप जानते हो वैवाहिक जो संबंध है उसमें बहुत सारी घरेलू हिंसा, यौन हिंसा, उनके साथ साथ इमोशनल जो एब्यूज की घटनाएं होती है, ये सब बड़े जिम्मेदार कारक है जो ऊपर घटनाएं हमने चर्चा की कि जो महिलाओं की हाउस वाइफ की जो मृत्यु दर है वो ज़्यादा क्यों है सोसाइटी में, तो इसके रीज़न यहाँ पे साफ साफ दिए गए। तो ऐसा क्वेश्चन आ सकता है क्योंकि UPSC कभी कभी क्या करता है, किसी रिपोर्ट को आधार बना के क्वेश्चन क्रिएट कर लेता है, तो वहाँ पे तो आपके फायदा हो गया कि ऐसे क्वेश्चन आप पहले से तैयार करके चलते हो। और वैसे भी देखो एक चीज़, क्वेश्चन से बाहर निकलो एक बार, UPSC के एग्जाम की दुनिया को बाहर छोड़ते हैं, हमारे आसपास क्या हो रहा है ये आपको पता होना चाहिए, आपके घर में क्या हो रहा है, आपके समाज में क्या हो रहा है आपको पता होना चाहिए। आवाज़ उठाओ, आप UPSC एस्पिरेंट हो वैसे भी आवाज़ उठा सकते हो, ठीक है, आप में होना चाहिए, केवल बातों से काम नहीं होता, हमें प्रैक्टिकली ऐसा करना चाहिए, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। तो ऐसी सब चीज़ें हमने यहाँ पे शामिल की, जितने भी डाटा है। अब इसमें डाटा बताया गया कि किस मतलब अलग अलग मतलब वर्ग के हिसाब से, आय वर्ग के हिसाब से वहाँ पे समस्या कितनी ज़्यादा है, इसमें डाटा आप देख लेना, ठीक है। मोटा मोटी हमने ये देख लिया, बड़ा रीज़न यही था जो हमने अभी डिस्कशन किया है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। <clears throat> क्वेश्चन भी ऐसे आते हैं, जैसे क्वेश्चन दो हज़ार उन्नीस में आया था जी एस फर्स्ट में कि भारत में महिलाओं के समक्ष समय और स्थान, समय और स्थान के हिसाब से चुनौतियाँ। अब देखो अलग अलग समय में अलग अलग स्थान, दोनों इसमें दोनों चीज़ें हैं कि जैसे महिलाओं की चुनौती अलग अलग समय में कैसी थी, पुराने समय से अब तक लेकर क्या क्या उनमें बदलाव आया है, स्थान के हिसाब से जैसे आप इसमें तुलना कर सकते हो, उत्तर दक्षिण अभी जो जैसे हमने ऊपर देखा, ऐसे करके आप चुनौतियाँ बता सकते हो। अलग अलग हो सकता है अलग अलग जगह अलग अलग चुनौतियाँ मिले आपको, ठीक है। इसी तरह से अभी अफ्रीकन यूनियन काफ़ी चर्चा में रहा था क्योंकि ये जी ट्वेंटी का भी लेटेस्ट इसको सदस्य बनाया गया है। तो कौन कौन से मेंबर इसमें ग्रीन वाले जो मेंबर स्टेट है वो दिखाए गए हैं। मैपिंग के दृष्टिकोण से प्री में क्वेश्चन आ सकता है। इसके अलावा क्वेश्चन आ सकता है I R के अंदर ऐसा क्वेश्चन आ सकता है क्योंकि ऑर्गेनाइजेशन को लेकर कई बार क्वेश्चन I R में आते हैं, तो इसके बारे में जान सकते हो। और प्री के अंदर ये क्वेश्चन बन सकता है कि कितने इसमें सदस्य है अफ्रीकन यूनियन के, जैसे पचपन सदस्य हैं इसमें, कब इसकी स्थापना हुई थी, इसका मुख्यालय अदीस अबाबा, ठीक है, वहाँ पे इथोपिया में, ठीक है, इसमें क्या क्या शामिल है और इसका उद्देश्य क्या था कि जैसे अफ्रीका की एकता को लेकर एकजुटता, आप कह सकते हो सामाजिक आर्थिक राजनीतिक समस्याओं को सुलझाना। आपने देखा होगा कई बार अफ्रीका में लोकतंत्र के आंदोलन चलते हैं, उसमें इस संगठन की बड़ी भूमिका नजर आती है। मानवाधिकारों की रक्षा है, शांति स्थिरता सुरक्षा को बढ़ावा देना है, बहुत सारे और आर्थिक चीज़ों को आगे बढ़ाना, व्यापार को बढ़ाना और वैश्विक स्तर पर अफ्रीका को एक मतलब एकजुट होकर अपने मुद्दों को रखना, ये सब इसका काम है। किसका? अफ्रीकी यूनियन का काम है। तो ऐसे बहुत सारे मुद्दे जो हमने यहाँ पर आज आपसे डिस्कशन किया है। लेसन अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर जरूर करना, ठीक है, अपने दोस्तों के साथ शेयर करना और आप कमेंट करके यहाँ तक कोई पूछा है, यहाँ तक लास्ट तक कोई पूछा है तो एक कमेंट करके जरूर बताना कि आपको आज का लेसन कैसा लगा, ठीक है। बहुत बहुत धन्यवाद।